Hello everyone, I hope you all are fine. जैसा कि आपको पता है कि हर वीक हम किसी न किसी नए टॉपिक पे वेबिनार करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Busy BNS mobile alerts. आज के वेबिनार में हम सीखेंगे कि Busy BNS ऐप होती क्या है और ये किस तरीके से कॉन्फ़िगर की जाती है और आप इसका यूज़ किस तरीके से कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वेबिनार और आपकी जो भी क्वेरीज होंगी हम सेशन के एंड में देख लेंगे और अपनी क्वेरीज आप क्यू एंड ए में आप मुझे भेज सकते हैं और मैं आपकी सारी क्वेरीज का रिप्लाई करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का वेबिनार। सबसे पहले सेशन ऑब्जेक्टिव समझते हैं फ्रेंड्स कि आज जो हम वेबिनार कर रहे हैं उसका सेशन ऑब्जेक्टिव टॉपिक आपको पता लग चुका है कि टॉपिक है आज का Busy BNS ऐप और इस का ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या क्या चीज हम सीखेंगे Busy BNS ऐप के बारे में। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं कि Busy BNS ऐप होती क्या है। इसके बाद इसके बेनिफिट देखते हैं कि Busy BNS ऐप से आप क्या बेनिफिट ले सकते हैं, आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे अगर आप Busy BNS ऐप को यूज कर सकते हैं। कॉन्फ़िगरेशन इन मोबाइल, तो देखिए ये एक ऐप है तो मोबाइल में कॉन्फ़िगर होगी, मोबाइल में आपको डाउनलोड करनी होगी, रजिस्टर करनी होगी और इसके साथ साथ आपको अपने Busy जो डेस्कटॉप पे आप Busy यूज कर रहे हैं या लैपटॉप पे आप Busy यूज कर रहे हैं वहां पर भी आपको कुछ कॉन्फ़िगरेशन करनी होगी। तो कॉन्फ़िगरेशन के दो पार्ट हैं, एक तो आपको मोबाइल में कॉन्फ़िगर करना है और एक आपको डेस्कटॉप पे कॉन्फ़िगर करना है अपने Busy में। और लास्ट में हम इसमें आपको नोटिफिकेशन सेंड करके भी मैं आपको दिखाऊंगा और आपकी जो भी क्वेरीज होंगी आप मुझसे लास्ट में पूछ सकते हैं। सबसे पहले आप इस सेशन को ध्यान से सुनिए, इसकी प्रैक्टिस आपको ज़रूर करनी है क्योंकि विदाउट प्रैक्टिस आप इस टॉपिक को नहीं समझ पाएंगे। ये ऐप जो है वो बहुत यूजफुल ऐप है, इसके बेनिफिट्स भी मैं आपको बताऊंगा क्यों यूजफुल है। सबसे पहले what is Busy BNS app. Busy BNS app is design to receive notifications from Busy anywhere any time. Busy user can send invoice, reports and other transactional information in the form of text and PDF to parties or themselves. The Busy event notification feature allow to super user to receive notification in the Busy BNS app, helping them track all activities of all or same uh, some user. If notifies various actions such as company login, logout and other actions also. तो देखिए क्या है कि Busy BNS ऐप होती क्या है। सबसे पहले जो ये ऐप है इसको डिजाइन किया गया है नोटिफिकेशन रिसीव करने के लिए। तो इसका एक सबसे जो प्राइमरी काम है वो है नोटिफिकेशन को रिसीव करना। Busy BNS ऐप की फुल फॉर्म है, Busy BNS की फुल फॉर्म है बिजनेस नोटिफिकेशन सर्विस। ध्यान रखनी है आपको इसकी full form business notification service. तो देखिए जब ऐप का नाम ही नोटिफिकेशन है तो जो इसका प्राइमरी जो वर्क होगा वो क्या होगा, नोटिफिकेशन को रिसीव करना। अब देखिए नोटिफिकेशन क्या क्या हो सकती हैं। आपके मोबाइल पे काफी सारी नोटिफिकेशन आती हैं, चाहे आप कोई व्हाट्सएप यूज करते हैं, कोई भी सोशल मीडिया साइट यूज करते हैं, तो आपके पास नोटिफिकेशन आती है, आप नोटिफिकेशन देख लेते हैं, मतलब वो आपको अलर्ट किया जाता है कि ये आपकी सोशल मीडिया अकाउंट पे ये एक्टिविटी हुई है।
ऐसे ही busy BNS app business notification service, मतलब कि आप बिजनेस से रिलेटेड जो बिजी में आप अपनी कंपनी को रन कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, उससे रिलेटेड आप नोटिफिकेशन को यूज कर सकते हैं, मतलब रिसीव कर सकते हैं और अलर्ट रिसीव कर सकते हैं। अब वो नोटिफिकेशन क्या क्या होंगी वो भी हम देखेंगे इसमें। तो सबसे पहले ये चीज क्लियर है कि जो बिजी BNS App है वो डिजाइन की गई है नोटिफिकेशन को रिसीव करने के लिए। और देखिए मोबाइल ऐप को कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हैं, तो एनीवेयर एनी टाइम आप इस ऐप को यूज कर सकते हैं। इसमें आप ऐप में क्या-क्या चीजें भेज सकते हैं, तो आप इनवॉइस सेंड कर सकते हैं नोटिफिकेशन के रूप में, रिपोर्ट्स भेज सकते हैं, कोई भी आप एक्टिविटीज भेज सकते हैं, कब कंपनी लॉग इन हुई है, कब लॉग आउट हुई है। और इससे कुछ कुछ फीचर भी जो है हमारे एसोसिएट है वो भी हम देखेंगे आगे। तो ये चीज क्लियर है कि बिजी BNS App जो है नोटिफिकेशन रिसीव करने के लिए ऐप है। अब देखिए बेनिफिट इसका क्या क्या है। सबसे पहला बेनिफिट है इसका access notification anywhere any time. अब देखिए कहीं भी आप अगर जाते हैं, लैपटॉप या फिर किसी सिस्टम आप कैरी नहीं कर सकते, मोबाइल आपके पास है तो आप मोबाइल पे नोटिफिकेशन मंगवा सकते हैं। ऐसा होता है ना कि आप किसी भी अपने फ्रेंड से बोलते हैं कि आप मुझे फोटो खींच के शेयर कर दो व्हाट्सएप पे, या फिर आप कुछ भी मैसेज शेयर कर दो, या फिर कुछ नंबर है, ट्रैकिंग नंबर है वो शेयर कर दो। तो बेसिकली क्या है कि आप मोबाइल आपके हाथ में कहीं भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। ऐसे ही बिजनेस की कोई रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है उसको आप कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं बिजी BNS App के थ्रू। सेकेंड है secure access with M PIN. देखिए आपका बिजनेस जो डाटा है, बिजनेस का डाटा है वो काफी क्रिटिकल डाटा होता है, सिक्योर डाटा होता है। तो आप अपनी ऐप को भी सिक्योर कर सकते हैं। कैसे सिक्योर कर सकते हैं कि आप उसमें एम पिन लगा सकते हैं। मतलब जैसे आप मोबाइल अनलॉक करते हैं तो अपना पिन डालते हैं, ऐसे ही आप ऐप पे भी अनलॉक कर सकते हैं और लॉक कर सकते हैं। और लॉक करने के बाद अनलॉक अगर कोई भी करना चाहेगा या फिर आप भी करना चाहेंगे तो आपको पिन डालना पड़ेगा, जिसको बोलते हैं एम पिन, मोबाइल पिन आपको ये डालना होगा। तो मोबाइल पिन के थ्रू आप इसको सिक्योर भी कर सकते हैं कि कोई भी अगर आपका मोबाइल सपोज किसी ने ले लिया और वो आपकी नोटिफिकेशन चेक करने लग गया कि हाँ भाई कितनी सारी ट्रांजेक्शन है या फिर कौन-कौन सी रिपोर्ट्स हैं, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि एम पिन को रजिस्टर्ड कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो आपकी मोबाइल ऐप को कोई भी यूज नहीं कर पाएगा, कोई भी उसको ओपन नहीं कर पाएगा विदाउट एम पिन। इसके बाद जो ये बिजी BNS App है, देखिए इसके लिए सबसे अच्छी चीज ये है कि इसका कोई भी चार्जेस आपको पे नहीं करना, free of cost additional charges. आप बिजी का लाइसेंस परचेज कीजिए, अपनी कंपनी में कॉन्फ़िगरेशन कीजिए बिजी ये BNS App के लिए, और आपको कोई भी चार्जेस एक्स्ट्रा पे नहीं करना है। ऑफलाइन एक्सेसिबिलिटी, अब देखिए अब मोबाइल ऐप आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। अब जरूरी नहीं है कि आपका सिस्टम उस टाइम पे ऑन हो जब भी आप जो है ऐप जो है आपकी वर्क करेगी, ऐसा नहीं है। ऐप आपकी ऑफलाइन भी चलेगी, कभी भी आप उस ऐप को, ऐप को ओपन कर सकते हैं और इसके बाद आप अपनी जो नोटिफिकेशन है, पीडीएफ है, वो उनको देख सकते हैं, कभी भी उनको व्यू कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको BNS App से व्हाट्सएप पे शेयर करना है कोई नोटिफिकेशन पीडीएफ, ईमेल करना है, एसएमएस करना है, तो वो ऑप्शन भी BNS ऐप के अंदर अवेलेबल है। आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, इनवॉइस हैं, रिपोर्ट्स हैं, उनको BNS ऐप के थ्रू शेयर भी कर सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले जो इसका फंक्शन किस तरीके से चलेगा, तो आप डेस्कटॉप पे जो आपकी कंपनी कॉन्फ़िगर्ड है उससे आप नोटिफिकेशन भेजेंगे बिजी BNS ऐप में, और BNS ऐप है उसको यूज करके आप व्हाट्सएप या फिर किसी पे भी भेज सकते हैं। आप डायरेक्टली भी व्हाट्सएप पे भेजते हैं वैसे हाँ बिजी से, बट अगर आप BNS ऐप यूज कर रहे हैं तो BNS ऐप का एक बेनिफिट ये है कि अगर आपको BNS ऐप से किसी पार्टी को आ, कोई भी रिपोर्ट या फिर इनवॉइस भेजना है और जो आपकी BNS ऐप पे रिसीव हो चुकी है नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं, आपको वो शेयर करना है, तो आप उसी से व्हाट्सएप पे, ईमेल पे और एसएमएस पे शेयर भी कर सकते हैं। अगर सपोज देखिए BNS ऐप जरूरी है कि आपके ही मोबाइल में हो और किसी के मोबाइल में ना हो, तो आप विदाउट BNS ऐप के उसको कैसे शेयर करेंगे? तो इसलिए हमने ये व्हाट्सएप का भी फीचर इसमें दिया हुआ है कि आप व्हाट्सएप पे शेयर कर सकें, ईमेल कर सकें, एसएमएस कर सकें। अब सबसे पहले आते हैं कॉन्फ़िगरेशन इन मोबाइल। अब देखिए बिजी में आप कॉन्फ़िगरेशन वो हम आगे सीखेंगे। सबसे पहले हम मोबाइल ऐप को डाउनलोड करते हैं। बिजी BNS की जो मोबाइल ऐप है उसको डाउनलोड करते हैं अपने फ़ोन में। स्टेप वन है डाउनलोड करना। सेकंड स्टेप है इसमें कि जो ऐप जब भी डाउनलोड होती है तो आपको परमिशन देनी होती है। कोई भी ऐप आप डाउनलोड करेंगे अपने मोबाइल फ़ोन में उसको परमिशन देनी होती है कि आप उसको एक्सेस देना चाहते हैं नहीं। और इसका तीसरा स्टेप क्या है कि आपको एक अपना मोबाइल नंबर वहां पर रजिस्टर्ड करना है। मोबाइल नंबर रजिस्टर करने के लिए आप बस मोबाइल नंबर एंटर करेंगे और ओटीपी एक रिसीव होगा और ओटीपी आप जैसे ही एंटर करेंगे आपकी मोबाइल ऐप जो है रजिस्टर्ड हो जाएगी। अब देखते हैं इसका स्टेप, हमने अभी थ्योरेटिकल देखें, इसका प्रैक्टिकल देखते हैं हम किस तरीके से आपको ऐप को डाउनलोड करना है और इसके बाद इसको आपको रजिस्टर करना है। तो सबसे पहले मैंने अपना मोबाइल जो है वो कनेक्ट कर लिया है एनीडेस्क के थ्रू। अब देखिए सबसे पहले ये एक Android फ़ोन है, ये iOS पे भी अवेलेबल है, मतलब कि आप आईफोन्स पे भी इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं, बट ये भी Android फ़ोन के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले जो हमारा प्ले स्टोर है उसको हम ओपन करेंगे, क्योंकि ये Android सिस्टम है तो हम इसमें Android फ़ोन है तो इसको हम प्ले स्टोर प्ले स्टोर से ही डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आईफोन होता तो iOS से डाउनलोड कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको सर्च करना है बिजी BNS। जैसे ही आप सर्च करेंगे ऊपर देखिए ऐप आ चुकी है ये बिजी BNS, बस इसको आपको इंस्टॉल करना है। तो यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं, गूगल प्ले स्टोर ओपन कीजिए या iOS store open कीजिए और वहाँ पर आप सर्च कीजिए बिजी BNS। जैसे ही आप बिजी BNS सर्च करेंगे आपके सामने ये बिजी BNS लिखा आ जाएगा। नाम भी देखिए busy Infotech private limited company का नाम भी आ रहा है और साथ में इसका एक आइकन भी आ रहा है। तो इस आइकन को भी आप ध्यान रख सकते हैं कि यही वो ऐप है जिसको आपको इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन के अंदर। अब देखिए इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है। तो फर्स्ट टाइम आपसे ये पूछेगा सारी परमिशन आपको अलाउ कर देना, जैसे कि मैं allow B N S app to your contact, इसमें आप अलाउ कर देते हैं, अलाउ कर देते हैं और अलाउ कर देते हैं। हमने सारे इसको राइट्स जो है अभी ऐप को दे दिए हैं। अब दोनों स्टेप हमारे हो चुके हैं, हमने डाउनलोड कर लिया, इंस्टॉल कर लिया और फिर अपने एक्सेस जो हमने राइट है मोबाइल ऐप को वो भी हमने प्रोवाइड कर दिए। इसके बाद आपको क्या करना है, अपना एक मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है।
जिस पर आप नोटिफिकेशन रिसीव करना चाहते हैं। अब देखिए जैसे आपने मोबाइल नंबर एंटर किया, रजिस्टर पे आप क्लिक करेंगे, मैसेज आएगा OTP has been successfully send through SMS, mobile number आ रहा है। ऊपर देखते हैं कि हुआ या नहीं, तो बिल्कुल ओटीपी रिसीव हो चुका है और यहाँ पर सबमिट करते हैं। देखिए आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब इसके साथ साथ अगर आपको एम पिन, अब आपकी मोबाइल ऐप जो है रजिस्टर्ड हो चुकी है, बिल्कुल ओके स्टार्ट है, रेडी टू यूज है। अगर आपको एम पिन यहाँ पर कॉन्फ़िगर करना है तो सबसे देखिए पहला ही ऑप्शन है एम पिन, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना जो भी एम पिन है आप क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे जो भी एम पिन आप एंटर करेंगे, सबमिट करेंगे, आपका एम पिन क्रिएट हो जाएगा। जैसे मैं क्रिएट कर लेता हूँ, वन टू थ्री फोर मैंने यहाँ पे डाल दिया और सबमिट किया। अब मेरा एम पिन रजिस्टर हो गया। अब मैं इस BNS app को दोबारा ओपन करूंगा। अब देखिए मैं ऐप को दोबारा ओपन कर लेता हूँ, Busy BNS app. अब देखिए सबसे पहले ओपन करने के लिए जो Busy BNS app है वो मुझसे पूछ रहा है कि आप पहले एम पिन डालिए। एम पिन डालेंगे वन टू थ्री फोर जो हमने डाला है, और देखिए हमारी ऐप जो है स्टार्ट हो चुकी है, ओपन हो चुकी है। तो एम पिन के थ्रू आप सिक्योर करना चाहते हैं ऐप को तो आप कर सकते हैं। उसके लिए आपको एम पिन पे क्लिक करना है और यहाँ पर अपना एम पिन डाल देना है। चार डिजिट का होता है, इसको आप डाल देंगे और सबमिट कर देंगे। इसके बाद जब भी आप अपनी ऐप को ओपन करेंगे तो आपको ये पिन पूछेगा। अब इसमें नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, तो देखिए हमने अब मोबाइल पे कॉन्फ़िगरेशन कर दी है। नेक्स्ट हमें कॉन्फ़िगरेशन करनी है Busy के अंदर। अब Busy के अंदर कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए आपको क्या करना है, एक बीडेप आईडी क्रिएट करनी होगी। बीडेप फीचर आप जानते ही हैं, Busy डाटा एक्सचेंज प्लेटफॉर्म एक फीचर है। आ, इसको आप इनेबल करके अपनी बीडेप आईडी क्रिएट करते हैं। तो देखते हैं किस तरीके से ये बीडेप आईडी आप लॉगिन करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप Busy के अंदर आपको क्या करना है कि सबसे पहले administration, configuration, feature and option और जनरल के अंदर जाना है। पाथ लिखा हुआ है यहाँ पर। इसके बाद आपको इस फीचर को इनेबल करना है जिस फीचर का नाम है BDAP, busy data exchange platform. इसके बाद आपको लॉगिन करनी है अपनी बीडेप आईडी। अगर आपकी बीडेप आईडी आपने पहले से ही क्रिएट की हुई है, लॉगिन की हुई है, तो कोई इशू नहीं है, तो आपका लॉगिन हो चुका है मतलब। बट अगर आपकी बीडेप आईडी आपने क्रिएट नहीं की है तो आप एक न्यू बीडेप आईडी क्रिएट कर सकते हैं इस कंपनी के लिए, वो भी हम आगे देखेंगे। इसके लिए हम Busy के अंदर आते हैं। अब देखिए सबसे पहले आपको बीडेप आईडी क्रिएट करनी है। मोबाइल ऐप हमने कॉन्फ़िगर कर दिया अपने मोबाइल के अंदर, अब हम Busy के अंदर कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या पाथ फॉलो करना है, एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जाना है, कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाना है, एंटर करना है आपको फीचर एंड ऑप्शंस। ये आप जानते हैं Busy में कि जितने भी फीचर्स अवेलेबल हैं वो आपको फीचर्स ऑप्शन में ही मिलते हैं, जहां पर आपको इनेबल करने होते हैं सारे फीचर। तो फीचर एंड ऑप्शंस के अंदर आप जाएंगे और जनरल टैब के अंदर आपको जाना होगा। मैं आपको स्टेप दोबारा रिपीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप एडमिनिस्ट्रेशन, और कॉन्फ़िगरेशन पे एंटर करेंगे। इसके बाद फीचर एंड ऑप्शन पे एंटर करेंगे और तीसरा यहाँ पर एक ऑप्शन है जनरल, इसके अंदर एंटर कर देंगे। इसके ऊपर आपने एंटर किया तो जनरल से रिलेटेड जो भी फीचर्स हैं आपकी स्क्रीन पर आपको शो होंगे। यहाँ पर आपको कौन सा फीचर इनेबल करना है, तो मैंने आपको बताया था बी डेप। इसको आप सर्च भी कर सकते हैं। सर्च करने के लिए एफ थ्री की आप प्रेस कर सकते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि येलो कलर में मार्क हो चुका है हमारा feature enable busy data exchange platform. इस फीचर को आपको इनेबल करना मैंडेटरी है, कंपलसरी है, तो इस फीचर को आपको इनेबल करना है। और साथ साथ देखिए इसके आगे एक रेड मार्क में लिखा हुआ बी एल एस, मतलब कि ये फीचर जो एसोसिएट है वो बी एल एस से एसोसिएट है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जिस कंपनी में आप बी डेप I D log in कर रहे हैं उस कंपनी में आ, उस बिजी में बिजी का जो लाइसेंस है उसमें आपका बी एल एस एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। B L F busy license subscription, तो ये आपका एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। तो बिजी डाटा एक्सचेंज प्लेटफॉर्म इस फीचर को आप इनेबल कर देंगे, ये हमारा पहला स्टेप है बिजी के अंदर। और इसके बाद आप कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए आपकी एक विंडो ओपन हो जाएगी बी डेप कॉन्फ़िगरेशन। अब बी डेप कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आपको अपनी बी डेप आईडी लॉगिन करनी है। बी डेप आईडी आप कह रहे होंगे कि बी डेप आईडी, अभी आप सोच रहे होंगे कि बी डेप आईडी होती क्या है। तो देखिए बी डेप आईडी एक हमने एक, आ, एक कंपनी के लिए एक यूनिक आईडी हम बनाते हैं ताकि जिससे हम कम्युनिकेशन कर सकें। तो बी डेप आईडी आपको यहाँ पर लॉगिन करनी है। अगर आपने बी डेप आईडी पहले से ही बनाई हुई है तो आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, जैसे मैंने लॉगिन की हुई है। अगर आपकी बी डेप आईडी आपने नहीं बनाई है, आपके पास कोई बी डेप आईडी नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर क्रिएट न्यू आईडी इस पर क्लिक कर सकते हैं। पहला ही ऑप्शन है क्रिएट न्यू आईडी, इस पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएगी क्रिएट न्यू बीडेप आईडी। अब देखिए जैसे आप जीमेल पे अकाउंट बनाते हैं, फेसबुक पे अकाउंट बनाते हैं, सोशल मीडिया पे किसी भी अकाउंट बनाते हैं, तो आपको एक यूनिक आईडी की जरूरत होती है, मतलब कि यूनिक यूजर नेम आपको डालना होता है। तो आपको यहाँ पर भी एक यूनिक यूजर नेम डालना होगा। जैसे कि अगर पहले से ही कोई आईडी क्रिएट है तो आपको बिजी ये मैसेज दे देगा बीडेप आईडी ऑलरेडी एग्जिस्ट, तो इस नेम से आप बीडेप आईडी नहीं बना सकते। तो इसलिए आपको यूनिक नाम डालना होगा। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर कुछ भी एक यूनिक नाम दे देता हूँ तो देखिए बिजी ने आगे ले लिया। तो यूनिक नाम आपको यूज करना है। और जैसे ही आप बीडेप आईडी क्रिएट कर देंगे, पासवर्ड यहाँ पर जनरेट कर देंगे, अपना रीचेक पासवर्ड कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप क्रिएट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी बीडेप आईडी क्रिएट हो जाएगी और उसी बीडेप आईडी को आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। तो मेरी बीडेप आईडी है, मैंने यहाँ पर लॉगिन कर दिया है। क्रिएट करने के लिए आप क्रिएट न्यू आईडी पे जा सकते हैं और अपनी बीडेप आईडी बना सकते हैं। जो भी आईडी आप बनाएंगे वो यहाँ पर लॉगिन कर देंगे। लॉगिन करने के बाद आपको सेव करना है। अब देखिए हमारी यहाँ पर पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है कि आपने जनरल में जाके जो हमारे बीडेप फीचर है उसको आपको इनेबल करना है। तो ये एक कंपलसरी फीचर है जिसको आपको इनेबल करना है बीडेप। इसी के थ्रू आप नोटिफिकेशन भेजेंगे BNS App पे।
नेक्स्ट देखिए, अब जो बीएनएस है उससे एसोसिएट कौन कौन से फीचर्स अवेलेबल हैं, तो देखिए इवेंट नोटिफिकेशन का एक फीचर अवेलेबल है हमारे पास। इवेंट नोटिफिकेशन से आप वो नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हैं, जैसे कि सपोज मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि आप एक सपोज आपकी एक शॉप है, एक फुटवेयर की शॉप है आपकी, और फुटवेयर की शॉप पे आपकी जो शॉप है वो दस बजे ओपन होती है, छः बजे क्लोज हो जाती है। और आपके जितने भी वहाँ पे लड़के हैं वो काम कर रहे हैं, एम्प्लॉयज हैं वो काम कर रहे हैं। आप जो है बारह बजे शॉप में विजिट करते हैं, ठीक है, और आपको देखना है कि जो मेरे लड़के हैं उन्होंने शॉप कब ओपन की, मतलब बिजी कब लॉग इन किया उन्होंने। तो आप इवेंट नोटिफिकेशन के थ्रू ये कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि जैसे ही बिजी कंपनी, बिजी में कंपनी लॉग इन हो, मेरे पास एक नोटिफिकेशन आ जाए कि इस टाइम पर कंपनी लॉग इन हो चुकी है, या लॉग आउट हो तो इस टाइम पर लॉग आउट हो चुकी है। तो इससे आप ये ट्रैक कर सकते हैं कि जो भी शॉप में आया था, जो भी मेरा लड़का है, उसने कब शॉप ओपन की है और बिजी ओपन किया है। तो जब भी वो बिजी ओपन करेगा, कंपनी ओपन लॉग इन करेगा, तो आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो जाएगी। तो इससे आप इसको ट्रैक कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी ट्रांजैक्शन ऐड होती है, कोई भी ट्रांजैक्शन मतलब सेल की ट्रांजैक्शन, परचेज की ट्रांजैक्शन और आपकी पेमेंट की ट्रांजैक्शन, रिसीट की ट्रांजैक्शन, कोई भी आपका एम्प्लॉय ट्रांजैक्शन ऐड करेगा तो आपके बीएनएस ऐप पे आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो जाएगी कि ये वाउचर आपकी कंपनी में ऐड हुआ है। अगर कोई वाउचर मॉडिफाई होता है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी, कोई वाउचर डिलीट होता है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी, कोई आइटम डिलीट होता है, मॉडिफाई होता है, ऐड होता है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी, कोई पार्टी ऐड होती है, कोई भी अकाउंट ऐड होता है तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी, या मॉडिफाई होता है या डिलीट होता है। तो मतलब कोई भी एक्टिविटी यहाँ पर हो रही है, कोई भी पार्टी ऐड हो रही है, कोई भी आइटम ऐड हो रहा है, ट्रांजेक्शन ऐड हो रही है, या फिर कंपनी लॉग इन हो रही है, लॉग आउट हो रही है, तो मुझे नोटिफिकेशन रिसीव हो रही है, तो मैं अपनी कंपनी की ट्रैकिंग कर सकता हूँ कि मेरी कंपनी में क्या-क्या काम हो रहा है। तो इवेंट नोटिफिकेशन का फीचर अवेलेबल है। इसके साथ साथ अलर्ट का भी फीचर हमने यहाँ पर दोनों का बेसिकली कुछ कुछ चीज़ें सेम है, इवेंट नोटिफिकेशन और अलर्ट। अलर्ट में भी आप सेम चीज़ें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि आप आइटम अगर कोई कॉन्फ़िगर मतलब ऐड करता है, डिलीट करता है, रिमूव करता है, ट्रांजैक्शन ऐड करता है, रिमूव करता है या डिलीट करता है या मॉडिफाई करता है, तो आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो जाएगी। इसके अलावा वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन, अब देखिए वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन में जाकर आप ये कर सकते हैं कि सपोज आपको अपनी पार्टीज को भी भेजना हो। अब देखिए बीएनएस ऐप का यूज किसको करना है, सबसे पहले ये भी मैं चीजें आपको क्लियर कर दूं। तो बिजी बीएनएस ऐप, सपोज आपकी एक ऑफिस है, मतलब आपकी एक शॉप है या फिर आपकी एक कंपनी है, तो आप एक कंपनी के मालिक हो, सुपर यूजर हो, उस कंपनी के ऑनर हो, तो एक तो आप बीएनएस ऐप को यूज करेंगे ताकि आप नोटिफिकेशन रिसीव कर सकें।
दूसरा, आप अपनी ऐप किसको दे सकते हो, सेल्समैन को आप ऐप दे सकते हो। अब मार्केट में कोई आपका सेल्समैन जाता है, उसको आपको नोटिफिकेशन भेजनी है, तो आप सेल्समैन को भी ये ऐप दे सकते हो, उसके स-, स-, फोन में जो है, मोबाइल फोन में आप इंस्टॉल करा सकते हो। अपनी पार्टीज को आप ये मोबाइल ऐप दे सकते हो, बिजी बीएनएस की ऐप है, क्योंकि फ्री ऑफ चार्जेस का कोई चार्जेस तो देना नहीं है किसी को, तो अपनी पार्टीज को भी दे सकते हो कि हम जब भी बिल काटेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी बिजी बीएनएस ऐप पे। तो इन जो लोग हैं खुद को मतलब आप बीएनएस ऐप यूज कर सकते हो खुद के लिए, सेल्समैन को दे सकते हो, अपनी पार्टीज को दे सकते हो, अपने कस्टमर को दे सकते हो। तो इन सब के लिए आप busy BNS app use कर सकते हो और उनको नोटिफिकेशन भेज सकते हो, या फिर खुद को नोटिफिकेशन भेजनी है तो वो भेज सकते हो। वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन में क्या है कि आप आ, किसी भी वाउचर को ऐड करेंगे तो वाउचर कॉन्फ़िगरेशन में जाके आप इसको इनेबल कर सकते हैं कि जब भी मेरा वाउचर ऐड हो तो उसकी नोटिफिकेशन मेरी पार्टी को चली जाए। जैसे मैंने इनवॉइस ऐड किया तो मेरे कस्टमर को नोटिफिकेशन चली जाए, तो ये आप ये कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई भी रिपोर्ट देखते हैं, कोई भी, अ, वाउचर देखते हैं, और आप जैसे कि अगर उसको प्रिंट करना चाहते हैं, रिपोर्ट को हम प्रिंट करते हैं और ट्रांजेक्शन को प्रिंट करते हैं, वाउचर को प्रिंट करते हैं, ऐसे ही प्रिंट करने के बजाय आप उसको भेजना चाहते हैं बीएनएस ऐप पे, तो वहाँ भी, बीएनएस का ऑप्शन होता है, बिजी बीएनएस का, तो वहाँ पर आप सेंड कर सकते हैं। पार्टी का जो मोबाइल नंबर होगा वही आपका बीएनएस ऐप पे एंटर हो जाएगा ऑटोमेटिकली। आप चेंज करना चाहें चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा पेमेंट रिमाइंडर आपको भेजने हैं, आप भेज सकते हैं बीएनएस ऐप पे। बिजी एजेंट, देखिए बिजी एजेंट किस काम आता है, ऑटोमेटिक बैकअप के लिए। तो आप अगर चाहते हैं कि जब भी मेरा बैकअप हो ऑटोमेटिक तो मुझे नोटिफिकेशन मिल जाए, तो वो भी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। अब सबसे पहले समझते हैं कि इवेंट नोटिफिकेशन आप कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे। तो इवेंट नोटिफिकेशन के लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको एडमिनिस्ट्रेशन जनरल के अंदर ही जाना है और आपको make sure that B L S is active. B L S अगर एक्टिव है जब ये फीचर काम करेगा, B DEP I D enable हो जब ये फीचर काम करेगा। तो ये दो चीज़ें आपको चेक करनी है कि बी एल एस मेरे लाइसेंस में एक्टिव है या नहीं, या फिर मेरी बी डेप में आई डी जो है लॉगिन है या नहीं। इसके बाद आप इवेंट नोटिफिकेशन को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। स्टेप देखते हैं किस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको administration, configuration, feature and options और जनरल के अंदर जाना है। और यहाँ पर जहाँ पर हमने B DEP I D login की थी, सेम उसी के नीचे लास्ट फीचर है हमारा इवेंट नोटिफिकेशन। सर्च करना चाहें आप सर्च भी कर सकते हैं, एफ थ्री प्रेस करेंगे यहाँ पे इवेंट, ये हमारा फीचर है, इनेबल कर लेंगे इसको और कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे। कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करने के बाद देखिए हमने बी एन एस ऐप को डाउनलोड किया था अपने फ़ोन के अंदर और रजिस्टर्ड किया था, वही नंबर आपको यहाँ पर डालना है। इसके बाद आप किस एक्शन पे, किस एक्टिविटी पे या किस इवेंट पे नोटिफिकेशन रिसीव करना चाहते हैं, तो देखिए कंपनी लॉगिन, कोई भी यूजर अगर लॉगिन करेगा कंपनी तो मुझे नोटिफिकेशन मिलेगी, या फिर कोई लॉग आउट करेगा तो मुझे नोटिफिकेशन मिलेगी। इसके अलावा स्विच करेगा यूजर तो मुझे नोटिफिकेशन मिलेगी। कोई भी मास्टर ऐड होता है तो मुझे नोटिफिकेशन मिलेगी। मास्टर कौन सा है, मैंने आइटम ऐड कर लिया और पार्टी कर लिया, दोनों ऐड कर लिया, बाकी इन सब की मेरे को जरूरत नहीं है।
इसके अलावा कोई भी मास्टर डिलीट होता है तो अगर कोई आइटम डिलीट होता है या पार्टी डिलीट होती है तो आप इन ऑप्शंस को भी येस कर सकते हैं। वाइट टाइप करेंगे, येस कर लेंगे, ये विंडो ऑटोमेटिकली ओपन होगी। और यहाँ पर आप तीसरे कॉलम में यूजर सेलेक्ट कर सकते हैं कि अगर ये स्पेसिफिक यूजर ये एक्टिविटी करता है तभी नोटिफिकेशन रिसीव हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑल यूजर कर दिया तो जितने भी यूजर हैं कंपनी के अंदर कोई भी अगर ये एक्टिविटी करता है तो मेरे पास नोटिफिकेशन हो जाएगी। सेकंड ऑप्शन है इसमें all user except super user, मतलब सुपर यूजर के अलावा सब यूजर जितने भी हैं कोई भी एक्टिविटी करेंगे तो मुझे नोटिफिकेशन रिसीव हो जाएगी। इसके अलावा सिलेक्ट यूजर, सिलेक्ट यूजर पे क्लिक करके आप ये कर सकते हैं कि सिलेक्ट कर सकते हैं कि अगर सपोज सोनू और मोनू दो मेरे जो सुपर, अ, सब यूजर हैं, सिर्फ सोनू जब अगर ये एक्टिविटी करे तभी मेरे पास नोटिफिकेशन हो, मोनू मेरा मैनेजर है उसको सब कुछ आता है तो मुझे नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप यूजर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी मैं ऑल यूजर ही यहाँ पर सिलेक्ट कर रहा हूँ। इसके अलावा ट्रांजेक्शन पे आते हैं तो यहाँ पर ऐड वाउचर, ऐड वाउचर आपको सिलेक्ट करना है। अब कौन कौन से वाउचर हैं, एंटर प्रेस करेंगे, ये विंडो ओपन हो जाएगी, इवेंट नोटिफिकेशन कॉन्फ़िगरेशन। यहाँ पर सपोज कोई भी परचेज वाउचर ऐड हो, सेल वाउचर ऐड हो, पेमेंट और रिसीट वाउचर ऐड हो, मैंने ये चार वाउचर पे नोटिफिकेशन लगा दिया है। आप देखिए मैंने उन ऑप्शंस के आगे येस कर दिया है और इसको मैं ओके करता हूँ ऑल यूजर से। वाउचर भी लिखे आ रहे हैं यहाँ पर, देखिए परचेज, सेल्स, पेमेंट, रिसीट। अब मैं इसको सेव कर लेता हूँ। इस तरीके से आप यहाँ पर नोटिफिकेशंस को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। अब देखिए हमने नोटिफिकेशन कॉन्फ़िगर कर दिए, इवेंट नोटिफिकेशन मास्टर में, कॉन्फ़िगरेशन फीचर एंड ऑप्शंस में और जनरल में जाके ये आपको फीचर मिल जाएगा और आप यहाँ पर इसको कॉन्फ़िगर कर लेंगे इवेंट नोटिफिकेशन। ये सारी नोटिफिकेशन हमने कॉन्फ़िगर की हुई है इवेंट नोटिफिकेशंस। अब देखते हैं ये नोटिफिकेशन हमें रिसीव कैसे होती है। अब देखिए सबसे पहले मैं कंपनी को करता हूँ लॉगिन। अब मैंने कंपनी की लॉगिन, सबसे पहले लॉग आउट किया फिर लॉगिन किया, तो दो एक्शन मेरे हो चुके हैं। पहले मैंने लॉग आउट की मतलब कंपनी क्लोज की और कंपनी मैंने लॉग इन की है। BNS App देखते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे दो नोटिफिकेशन मुझे मिल चुकी हैं। ये देखिए ऊपर भी आ रही है कंपनी लॉग्ड इन, और ऐप के अंदर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो नोटिफिकेशन आ चुकी हैं। क्या क्या नोटिफिकेशन है कि कंपनी लॉगिन किस टाइम पर किस डेट पर, और कंपनी लॉग आउट। सबसे पहले लॉग आउट हुई थी, उसके बाद लॉगिन हुई थी, तो पहला जो है वो नीचे चला गया और सबसे टॉप वाली जो नोटिफिकेशन है वो ऊपर आती है। तो टॉप वाली नोटिफिकेशन कौन सी है, मैंने अभी रिसेंट में कंपनी लॉगिन की है। इसके अलावा हम आइटम ऐड करते हैं। अब तो यहाँ पर मैंने एक आइटम ऐड कर दिया, सपोज स्पीकर 2.0।
देखिए मैंने जैसे ही आइटम ऐड किया, नोटिफिकेशन देखते हैं तो यहाँ पर नोटिफिकेशन आ चुकी है, added item name speaker 2.0 group भी आ रहा है, यहाँ पर आइटम का नाम भी आ रहा है, कोई ओपनिंग बैलेंस डालो होता तो वो भी आता, और यूजर का नाम भी आ रहा है। अब मैं इस कंपनी को दूसरे यूजर से लॉगिन करता हूँ। सबसे पहले लॉग आउट करते हैं और अब लॉगिन करते हैं सोनू। अब सोनू एक सेल्स वाउचर ऐड करेगा। सोनू ने एक, एक लैपटॉप बेचा। अब देखिए वाउचर ऐड किया है, सेल्स वाउचर। अब नोटिफिकेशन आप देखेंगे कि आप ये नोटिफिकेशन देखिए कि, अ, इसमें क्या आ रही है, कंपनी लॉग्ड आउट हुई है, उसके बाद लॉगिन हुई है, किस यूजर से लॉगिन है, सोनू का नाम आ रहा है, सोनू ने लॉगिन की है, किस टाइम पर, किस डेट पर। इसके बाद सोनू ने क्या किया है, वाउचर ऐड किया है, तो देखिए यहाँ पर वाउचर का डिटेल भी आ रही है। इस तरीके से आप नोटिफिकेशन रिसीव कर सकते हैं। तो यह है इवेंट नोटिफिकेशन फीचर, जिससे आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो जाएगी। इसके बाद अलर्ट का फीचर है, इसको भी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। सेम नोटिफिकेशन की तरह कॉन्फ़िगर होता है, लेकिन इसके स्टेप जो हैं थोड़े डिफरेंट हैं। इसको भी हम सीख लेते हैं किस तरीके से करना है आपको। तो सुपर यूजर पे हम लॉगिन करते हैं कंपनी दोबारा, बिजी बिजी यूजर स्विच कर लिया मैंने। और अब देखिए अलर्ट कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए आपको कहाँ जाना है, तो उसके लिए आपको कॉन्फ़िगरेशन जाना है, फीचर एंड ऑप्शंस, और ये फीचर आपका अवेलेबल है एंटरप्राइज एडिशन के अंदर, एंटरप्राइज फीचर के अंदर। यहाँ पर अलर्ट फीचर है, आप इसको इनेबल कर देंगे, कॉन्फ़िगरेशन पे जाएंगे और यहाँ पर अलर्ट का नाम ऐड करेंगे। जैसे कि मैंने लिख दिया ऐड, और ऐड क्या है यहाँ पर मैंने कर दिया कि अगर कोई भी अकाउंट या जैसे कि हमने इवेंट नोटिफिकेशन किया था सेम एज इट इज, आप यहाँ पर अलर्ट भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर कर देता हूँ कि अगर कोई भी वाउचर, कौन सा वाउचर इसमें लिख लेते हैं हम, जनरल वाउचर ले लेते हैं सपोज कि जनरल वाउचर कोई भी ऐड हो तो मुझे नोटिफिकेशन मिल जाए। अब देखिए यहाँ पर बिजी, नोटिफिकेशन लास्ट ऑप्शन है बिजी नोटिफिकेशन, आप इसको इनेबल कर लेंगे पहले। इसके बाद आप यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देंगे, अपना जो भी रजिस्टर्ड नंबर है BNS App पर उसको आप एंटर कर देंगे। फॉर्मेट आपको सिलेक्ट करना है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट हम सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको सेव कर लेते हैं।
फॉर्मेट यहाँ पर हमने जर्नल वाउचर और इसको सेव कर लिया। अब जर्नल वाउचर ऐड करते हैं। अलर्ट थोड़ा स्लो चलता है, इसीलिए हमने नोटिफिकेशन वाला जो इवेंट नोटिफिकेशन है ये फीचर दिया हुआ है। अब देखिए जैसे ही यहाँ पर हमने ऐड किया है जर्नल वाउचर, तो यहाँ पर आप देखिए जर्नल वाउचर भी आ चुका है, ऐड जर्नल डेटेड, ये अमाउंट आ गया सौ रुपये। इस तरीके से आप अलर्ट्स को भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारा ऑप्शन है इसमें कि वाउचर कॉन्फ़िगरेशन। अब देखिए वाउचर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आप क्या-क्या कर सकते हैं, तो उसको भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन आपको मिलेगी कहाँ पर, तो इसके लिए आपको जाना है एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर और कॉन्फ़िगरेशन पे एंटर करना है और वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाना है। अब देखिए यहाँ पर सेल्स वाउचर के अंदर हम ऐड करते हैं नोटिफिकेशन का ये फीचर। तो देखिए कॉन्फ़िगर करते हैं, तो सेल्स वाउचर सेलेक्ट किया, मेन सीरीज सेलेक्ट की, वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक किया और इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है, मैं सर्च करके आपको दिखाता हूँ, नोटिफिकेशन, ये फीचर है, इसको आपको इनेबल करना है। इनेबल करने के लिए आपको वाई प्रेस करना है, send notification to busy BNS after saving, और यहाँ पर आपको फॉर्मेट भी सिलेक्ट करना है कि किस फॉर्मेट में आपको नोटिफिकेशन रिसीव करनी है, क्योंकि आपको पीडीएफ में रिसीव करनी है नोटिफिकेशन, तो आप यहाँ पर फॉर्मेट भी सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है कि प्रॉम्प्ट आना चाहिए, नहीं आना चाहिए, नोटिफिकेशन के ऑप्शन शो होने चाहिए, नहीं होने चाहिए। पार्टी को भी आपको भेजने हैं तो आप पार्टी के लिए यस कर सकते हैं। इसके अलावा आपको खुद को भी भेजने हैं तो अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल सकते हैं। तो इस तरीके से वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन के अंदर यहाँ पर आप नोटिफिकेशन का फीचर इनेबल कर सकते हैं। और अगर आपको सेल्समैन को भी देना है तो देखिए यहाँ पे सेंड टू ब्रोकर ये भी लिखा रहा है। सारे ऑप्शन हमने इनेबल कर दिए कि हमें पार्टी को भी भेजना है, खुद को भी भेजना है और हमारे ब्रोकर जो हमारे सेल्समैन है उसको भी ये वाउचर जाना चाहिए, सेल्स वाउचर। अब इस सेल्स वाउचर को हम करते हैं एंटर, ऐड करते हैं। यहाँ पे हमने सेल्स वाउचर एक बनाया, पार्टी सिलेक्ट कर लेते हैं हम अपनी सीएसडी कैंटीन, और यहाँ पर मोबाइल नंबर भी एंटर है। सेल्समैन सेलेक्ट कर लेते हैं अमन सिंह। अमन सिंह को हमने सिलेक्ट करने के बाद आइटम की डिटेल और यहाँ पर वाउचर को ऐड कर दिया।
अब देखिए जैसे ही ऐड किया, मैं इनवॉइस वाले ऑप्शन को भी नो कर रहा हूँ। यहाँ पर बिजी आपसे पूछ रहा है सेंड नोटिफिकेशन, कि नोटिफिकेशन आपको सेंड करनी है, हमने कहा यस। अब देखिए यस कर दिया हमने। और यहाँ पर अब बिजी पूछ रहा है किस फॉर्मेट में आपको सेंड करनी है। स्टैंडर्ड बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड आ रहा है क्योंकि हमने स्टैंडर्ड सेलेक्ट किया था और हमने स्टैंडर्ड सेलेक्ट करके यस कर दिया। अब सबसे पहले ये पूछ रहा है कि पार्टी को भेजेंगे, तो देखिए पार्टी का मोबाइल नंबर आ रहा है ऑटोमेटिकली, तो हम यहाँ पर ओके कर देंगे। अगर पार्टी का मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो उस पर नोटिफिकेशन नहीं जाएगी। तो सबसे पहले ये आपको ध्यान रखना है कि जिसको भी आप नोटिफिकेशन भेज रहे हैं वो BNS app पर रजिस्टर्ड होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ लिखा रहा है could not send notification to mobile, क्योंकि ये mobile number is not registered. मैंने कहा ठीक है कोई नहीं। अब देखिए जो हमने वाउचर ऐड किया था, सेल्फ वाला ऑप्शन भी हमने इनेबल किया था, तो हमारे पास नोटिफिकेशन रिसीव हो चुकी है। और अब देख सकते हैं यहाँ पर पीडीएफ भी आ रहा है, पीडीएफ पे क्लिक भी कर सकते हैं आप। ये देखिए पीडीएफ ओपन हो गया। ये हमारा बिल जो हमने एंटर किया है वो आ चुका है, देख सकते हैं। तो ये हमारा सेल बिल है, पूरी डिटेल हमारे पास आ चुकी है। तो इससे आप पीडीएफ भी भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। ऐप पे वापस आते हैं, ये देखिए सारी नोटिफिकेशन जो हमने अभी तक रिसीव की है वो सारी नोटिफिकेशन आ चुकी हैं और पीडीएफ में हमारा इनवॉइस भी आ चुका है। नेक्स्ट है हमारा प्रिंटिंग ऑप्शन। अब देखिए प्रिंटिंग ऑप्शन में आप किस तरीके से भेजेंगे नोटिफिकेशन। तो अगर आपको कुछ भी बिजी से सेंड करना है तो आप प्रिंटिंग विंडो में आएंगे। किस तरीके से आएंगे प्रिंटिंग विंडो में? सपोज अगर मुझे स्टॉक की रिपोर्ट शेयर करनी है तो मैं स्टॉक की रिपोर्ट यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ पहले। ये मेरी स्टॉक की रिपोर्ट ओपन हो चुकी है और यहाँ पर अब मुझे इसको सेंड करना है। सेंड करने के लिए मैं प्रिंट, देखिए ऊपर पी लिखा है, ऑल्ट पी प्रेस करना चाहें तो आप ऑल्ट पी भी प्रेस कर सकते हैं, alt P, P for print. और इसके बाद आपको फॉर्मेट सेलेक्ट करना होगा, फ्रॉम बिजी सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको ये प्रिंटिंग विंडो बोलते हैं इसको हम, क्योंकि इस, इस ऑप्शन से आप प्रिंटिंग करते हैं, इस विंडो से आप। तो देखिए लास्ट ऑप्शन है इसमें busy BNS, last option आ रहा है बिजी BNS। इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बिजी आपसे मोबाइल नंबर पूछेगा कि किसको आपको ये रिपोर्ट भेजनी है। तो मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ अपने ऑनर का जो हमने रजिस्टर्ड किया है, और सेंड करते हैं। देखिए यहाँ पर सेंड हो चुकी है रिपोर्ट। तो इस तरीके से हम रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं बिजी BNS app पे। देखते हैं किस तरीके से रिसीव हुई है। Please file attachment stock status, company का नाम शो हो रहा है, पीडीएफ आ रहा है। पीडीएफ पे क्लिक करेंगे हम, टच करेंगे पीडीएफ पे तो हमारी रिपोर्ट ओपन हो जाएगी।
ये देखिए, ये हमारी स्टॉक आ चुकी है आइटम की, जितने भी आइटम अवेलेबल हैं कंपनी में स्टॉक में अवेलेबल हैं, उनका प्राइस, उनकी क्वांटिटी, उनका नाम, सब चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो पीडीएफ भी आप शेयर करना चाहें आप कर सकते हैं। BNS पे दोबारा आते हैं। तो आपको कुछ भी शेयर करना हो तो आप प्रिंटिंग विंडो में जाके ऑप्शन आपको मिलेगा। आप देखिए पेमेंट रिमाइंडर आपको भेजने हैं तो आप क्या कर सकते हैं, प्रिंट ईमेल एसएमएस में जाएंगे, आउटस्टैंडिंग एनालिसिस, और यहाँ पर पेमेंट रिमाइंडर का ऑप्शन है। अब यहाँ पर ऑप्शन आपको चुनने हैं, पेंडिंग बिल्स ले लेते हैं, ऑल पार्टी ले लेते हैं। पार्टी के अंदर जो भी आपने मोबाइल नंबर फीड किया है उन्हीं पर नोटिफिकेशन चली जाएगी। यहाँ पर देखिए BUSY BNS, तो ये प्रिंटिंग विंडो है, यहाँ पर BUSY BNS last option आपको मिलेगा। तो आप वाउचर प्रिंट करना चाहते हैं, इनवॉइस प्रिंट करना चाहते हैं, कोई भी रिपोर्ट प्रिंट करना चाहते हैं, प्रिंटिंग विंडो के अंदर आपको BUSY BNS का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आप उसको भेज सकते हैं। तो ये पेमेंट रिमाइंडर यहाँ पर चला जाएगा। इसके बाद देखिए जब भी आप, आप बैकअप लेते हैं, BUSY एजेंट कॉन्फ़िगर करते हैं ऑटो बैकअप के लिए, तो उसके लिए भी आप नोटिफिकेशन कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि अगर मेरा BUSY एजेंट बैकअप ले तो मुझे नोटिफिकेशन रिसीव हो जाए। किस तरीके से कॉन्फ़िगर करेंगे, सबसे पहले BUSY एजेंट को ओपन कर लेते हैं। BUSY एजेंट किस काम आता है, तो ऑटोमेटिक बैकअप कॉन्फ़िगर करने के लिए। अब देखिए ये BUSY एजेंट हमारा ओपन हो चुका है और यहाँ पर आप जनरल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा जनरल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर send notification to Busy BNS। बस आपको मोबाइल नंबर डालना है अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, और जब भी बैकअप होगा तो BUSY आपको नोटिफिकेशन सेंड कर देगा BUSY एजेंट। तो यह है BUSY एजेंट के थ्रू भी नोटिफिकेशन आप रिसीव कर सकते हैं। तो देखिए ये कुछ फीचर्स थे जो मैंने आपको दिखाए कि BUSY नोटिफिकेशन ऐप का आप यूज़ किस तरीके से कर सकते हैं, ये ऐप किस लिए यूज़फुल है, और इसके बाद आप कौन-कौन सी नोटिफिकेशन आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब रिसीव कर सकते हैं, किसको भेज सकते हैं, अपने सेल्समैन को भेज सकते हैं, ब्रोकर को, और अपनी पार्टीज़ को, कस्टमर्स को, खुद को भेजना चाहें खुद को भेज सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर है और आपको ये फीचर ज़रूर यूज़ करना चाहिए। इसकी प्रैक्टिस आप ज़रूर कीजिए और जब भी आप इसको बेटर वे में सीख पाएंगे। तो सबसे पहले हमने मोबाइल में इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद हमें BUSY में बीडेप आईडी लॉगिन करनी है और बाकी जो भी हमारे फीचर हैं, चाहे इवेंट नोटिफिकेशन है, अलर्ट है, चाहे हमने वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन इधर इसको इनेबल किया, या फिर हमने इसको प्रिंटिंग विंडो से सेंड किया, या फिर हमने BUSY एजेंट में इसको जाके कॉन्फ़िगर किया ताकि हमें नोटिफिकेशन रिसीव हो सके।
तो ये था आज का topic Busy BNS app. I hope आपको ये समझ में आया होगा, काफ़ी डिटेल में हमने इस पर डिस्कस किया। और अब आपकी जो भी क्वेरीज हों आप मुझे भेज सकते हैं। फर्दर क्वेरीज के लिए आप हमारे हेल्प डेस्क टीम का भी हेल्प ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। फाइव टाइम एट टू आपको डायल करना है और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमारा हेल्प हेल्प जो हेल्प डेस्क जो है वो ओपन रहता है। तो आप कभी भी कॉल करना चाहें कर सकते हैं call twenty four into seven, हम आपकी सेवा के लिए तैयार हैं। और हमारी ईमेल आईडी है सपोर्ट की support at the rate Busy dot in, तो इस पर भी आप सपोर्ट ले सकते हैं। Twenty four into seven open है ये भी। Thank you very much. अब आपकी जो भी क्वेरीज हैं आप मुझे क्यू एंड ए में लिख के भेज सकते हैं। वैसे ये फीचर काफ़ी टाइम हो चुका है बिजी में इम्प्लीमेंट हुए, तो ये फीचर आप सभी जानते ही होंगे अगर आप बिजी यूज़ कर रहे हैं तो। और अगर नहीं जानते हैं तो आप इस फीचर को ज़रूर यूज़ कीजिए, बहुत ही यूज़फुल फीचर है। अगर आप अपनी कंपनी के अंदर इसको कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं कि आपके कोई भी एग्जीक्यूटिव, कोई भी एम्प्लॉयज़ कुछ भी काम करें तो आपको रिसीव हो जाए नोटिफिकेशन अपनी बी एन एस ऐप पे, तो ये कंपनी की ट्रैकिंग के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अपने कस्टमर को आप इसको डाउनलोड करा सकते हैं, इंस्टॉल करा सकते हैं कि हम जब भी बिल बनाएंगे आपको शेयर हो जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरीज हो प्लीज़ पूछिए। तो कोई भी क्वेरी हमें रिसीव नहीं हुई है अभी तक, तो I think आपको ये फीचर ठीक से समझ में आ चुका है। एक क्वेरी है हमारे पास अभी आई है पटेल मनीष जी की, how to send all parties payment due detail automatic. तो देखिए सर, ऑटोमेटिक ऑप्शन अभी अवेलेबल नहीं है, बट ये हमारा फीडबैक हमने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, तो अपकमिंग आपको ये फीचर मिल जाएगा। मतलब कि हमने ये फीडबैक दिया हुआ है कि बिजी एजेंट के थ्रू ऑटोमेटिकली पेमेंट रिमाइंडर जो है जनरेट होने चाहिए पार्टीज को, और इस पर काम भी चल रहा है। और ये आपको बहुत ही जल्दी ये फीचर्स बिजी के अंदर मिल जाएगा कि पेमेंट रिमाइंडर आपकी पार्टीज को ऑटोमेटिकली सेंड हो जाए, बिजी एजेंट के थ्रू इसको कॉन्फ़िगर किया जाएगा। बट अभी ये फीचर अवेलेबल नहीं है, ऑटोमेटिक फीचर अवेलेबल नहीं है। मैनुअल आप भेज सकते हैं। किस तरीके से भेजेंगे, तो मैनुअल भेजने के लिए आपको बस प्रिंट ईमेल एसएमएस में जाना है, आउटस्टैंडिंग एनालिसिस में जाना है और यहाँ पर पेमेंट रिमाइंडर इसको आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आपको जो पेमेंट रिमाइंडर भेजना है वो किस किस को भेजना है, बैलेंस ओनली पेमेंट बिल के लिए सिर्फ या ड्यू बिल के लिए। सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन और यहाँ पर ऑल पार्टीज आप सिलेक्ट कर लेंगे और पेमेंट रिमाइंडर अब आप किस फॉर्म में भेजना चाहते हैं, ईमेल करना चाहते हैं, एसएमएस करना चाहते हैं, बिजी बीएनएस पे भेजना चाहते हैं, आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बस आपको ये पाथ फॉलो करना है और आपको इसके बाद स्टेप्स फॉलो करने हैं और आप ऑप्शंस को यूज़ करेंगे और आप बल्क में भेज देंगे इसको। प्रोसेस ये मैनुअल है बट ऑटोमेटिकली भी इस पे काम चल रहा है और ये आपको बहुत ही जल्दी फीचर मिल जाएगा।
I think आपकी क्वेरी जो है रिजॉल्व हो चुकी है। Thank you very much. और नेक्स्ट वीक हम मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। I hope आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। इसकी रिकॉर्डिंग हम आपको शेयर कर देंगे। रिकॉर्डिंग अगर आप आ, लेना चाहते हैं, रिकॉर्डिंग रिसीव करना चाहते हैं, तो आप मुझे training at the rate busy dot in पे एक ईमेल ड्रॉप कर सकते हैं। और आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अगर चाहिए तो आप मुझे इस ईमेल आईडी पे एक मेल ड्रॉप कर सकते हैं, trainings at the rate busy dot in, और आपको मैं रिप्लाई करूंगा और डॉक्यूमेंट शेयर कर दूंगा। रिकॉर्डिंग के लिए भी आपको मेल ड्रॉप करना होगा, एक रिक्वेस्ट शेयर करनी होगी। Thank you very much. Close करते हैं आज का webinar. Have a nice weekend.